Hello students, welcome to Dream Classes. और जैसा कि आपको पता है कि बोर्ड की परीक्षा, बिहार बोर्ड की परीक्षा काफ़ी नज़दीक आ गई है और ऐसे वक्त में Dream Classes के थ्रू एक फाइनल लाइव टेस्ट का आयोजन किया गया है। और बिल्कुल आज के इस फाइनल लाइव टेस्ट में जरूर जुड़िएगा। ये नए सिलेबस के आधार पर हम आपको लाइव टेस्ट लेंगे और आज आपको पता चलेगा कि आपने कितनी तैयारी तीन सौ पैंसठ दिनों में की, क्योंकि कल आपका PHYSICS का एग्ज़ाम है, ठीक है। और ऐसे वक्त में लाइव टेस्ट लेना बहुत ज़रूरी था बच्चों के लिए। एक लाइव टेस्ट कल सुबह, कल आपका परीक्षा है ना, कल सुबह पाँच बजे बिल्कुल कमर कस के रखिएगा। लाइव टेस्ट देकर ही एग्जाम हॉल में एंट्री करना है, क्योंकि वो लाइव टेस्ट और ये लाइव टेस्ट दोनों जो है वो नए पैटर्न पर आधारित रहेगा। बयालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, 42, जिसमें आपको 32 क्वेश्चन का सही सही आंसर, सॉरी 35 क्वेश्चन का सही सही आंसर देना है। वीडियो को लाइक करिए, नीचे सब्सक्राइब का बटन है रेड कलर का, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि एग्जाम में बहुत सारे नोटिफिकेशन आते रहेंगे, बहुत सारी वीडियोज़ हम आपको बनाएंगे अभी से लेकर पूरे एग्जाम तक। तो आप चाहते हैं कि जैसे ही राहुल सर वीडियो बनाए और आपके फ़ोन में वो उसका नोटिफिकेशन आ जाए, आपका मैसेज आ जाए, तो नीचे रेड कलर पर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद जैसे ही सब्सक्राइब करिएगा, बगल में एक नोटिफिकेशन का बेल आएगा जी, घंटा जैसा, उसको दबा दीजिए, ठीक है। और प्ले स्टोर से आप हमारा लर्निंग ऐप डाउनलोड करके अभी से पढ़ाई कर सकते हैं। प्ले स्टोर में सीधे सीधे सर्च करिए Dream Classes, ठीक है। ब्राउन कलर का लोगो होगा, पैंतीस एम बी का वो हमारा ऐप होगा प्ले स्टोर पे, उसको डाउनलोड कर लीजिए। अभी तुरंत डाउनलोड कर लीजिएगा, लाइव टेस्ट जैसे ही खत्म होगा वैसे ही डाउनलोड कर लीजिएगा। और वहाँ पे सिंपल जीमेल आईडी, नाम, ओटीपी आएगा चार अंक का, आप जिस जो फ़ोन नंबर दीजिएगा, मतलब फाइनली आप उसको जो है डाउनलोड करके उस ऐप में बहुत सारे कोर्सेज हैं, 2020 2021 के लिए भी हमने ऑलरेडी कोर्स बना दिया है। तो चलिए बच्चे हमारे साथ जल्दी जल्दी से इस लाइव टेस्ट में जुड़ रहे हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐप का लिंक डाल दिया है, आप डायरेक्टली भी डाउनलोड कर सकते हो। प्ले स्टोर में सर्च करो Dream Classes, आ जाएगा आपको, ठीक है। और जल्दी जल्दी से सभी लोग इस लाइव टेस्ट में जुड़ जाइए। <clears throat> बिल्कुल धीरे धीरे दिख पा रहा है कि बच्चे हमारे साथ इस लाइव टेस्ट में जुड़ रहे हैं और काफ़ी भीड़ आज तो बिल्कुल काफ़ी भीड़ होने वाला है। बिल्कुल ये मुझे अंदाज़ा नहीं, मुझे पूरा पूरा भरोसा है कि आज के लाइव टेस्ट में भीड़ जो है वो काफ़ी मात्रा में होने वाला है। और बिल्कुल आज हम इस लाइव टेस्ट की शुरुआत करते हैं। कमर कस के बंद करके, कमर जो है ना बांध करके बैठ जाइए, ठीक है। और चलिए बयालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नए पैटर्न पे आधार पर जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा पूछा जाता है, नए सिलेबस के आधार पर बयालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिसमें आपको 35 प्रश्न का अगर आप अगर आप 30 प्लस भी आज आप कर रहे हो ना तो माशाल्लाह बहुत अच्छा है आपके एग्जाम के लिए, बहुत अच्छा होगा। चलिए फाइनल लाइव टेस्ट, यहाँ पे देखिए final live test by Dream Classes Rahul sir, ठीक है। ये राहुल सर के द्वारा आयोजन किया किया जा रहा है ये फाइनल लाइव टेस्ट, और उम्मीद है कि भीड़ बहुत होगी, बहुत देर से बोल रहे हैं। चलिए पहला सवाल, चलिए पहला सवाल आपके फोन के स्क्रीन पर।
चौसठ समरूप बूंदे जिसमें प्रत्येक की धारिता पाँच म्यू एफ है, मिलकर एक बड़ा बूंद बनाते हैं, बड़े बूंद की धारिता क्या होगी? बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है और धड़ाधड़ आंसर शुरू भी हो गया जी। जैसे हमने क्वेश्चन को स्क्रीन पे रखा, बच्चे इसका आंसर एकदम गति में दे रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है, बहुत बहुत बड़ा thank you. ये जो है ना आज एक फाइनल लाइव टेस्ट, एक लाइव टेस्ट कल सुबह पाँच बजे, मतलब कल आपका एग्जाम है, पाँच से छः सुबह लाइव टेस्ट देकर ही एग्जाम में एंट्री करिएगा, बहुत फायदा होगा। कल भी बयालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आएंगे, बयालीस में कल भी आपको पैंतीस बनाना रहेगा और उम्मीद रखिए ये दोनों लाइव टेस्ट देने के बाद आपका ऑब्जेक्टिव में बहुत कुछ फायदा होगा। चलिए मैं इसका आंसर बताता हूँ, बच्चे इसका गति में आंसर दे रहे हैं, ठीक है। सुप्रिया सिंह, सोनम जायसवाल, नवीन, मनीष, बहुत भीड़ आ रहा है जी, नाम तो हम बिल्कुल ले नहीं सकते बच्चों को, इतनी भीड़ है कि धीरे धीरे आज नहीं तो अब कब रहेगा नहीं। फिर केमिस्ट्री का लाइव टेस्ट लाएंगे, लेकर आएंगे, बायो का, मैथ का, हिंदी का, इंग्लिश का, सभी का लेकर आएंगे। जब तक आपका एग्जाम खत्म ना हो जाए प्रत्येक दिन लाइव टेस्ट चलेगा। तो चौंसठ समरूप बूंदे जिसकी प्रत्येक की धारिता पाँच म्यू एफ एक मिलकर एक बड़ा बूंद बनाते हैं, बड़े बूंद की धारिता। जी बिल्कुल बिल्कुल, पहला क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा सी होगा, बीस म्यू एफ, ठीक है, ट्वेंटी म्यू एफ, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल सही सही आंसर दे रहे थे बच्चे इस क्वेश्चन का, नाइन्टी परसेंट बच्चों ने। आज आपको बताना है, आज आपको बताना है कि फोर्टी टू में, जस्ट वेट, आज आपको बताना है कि फोर्टी टू में आपने कितना बनाया, ठीक है। देखिए इस तरह से सब्सक्राइब लिखा होगा नीचे, प्लीज़ अभी क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। और हमारा एक चैनल है टारगेट विथ राहुल सर, जहां पे बैंक एसएससी रेलवे की तैयारी कराएंगे जैसे ही आपका ट्वेल्थ खत्म हो जाए। सर्च कर लीजिए यूट्यूब पे टारगेट विथ राहुल सर, उसको भी आज ही सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है। कल के लिए उसको छोड़कर मत रखना है, क्योंकि जैसे ट्वेल्थ का पेपर खत्म होगा वहां पे हम शुरू हो जाएंगे बैंक एसएससी रेलवे की लाइव क्लासेस और बोर्ड पर, ऑन स्क्रीन बोर्ड, ठीक है। सवाल है कि जब किसी एमीटर को शंट किया जाता है तो इसकी माप सीमा, देखिए दो ऑप्शन यहाँ पर है, बढ़ती है घटती है, और तीसरा जो है वो स्थिर रहती है, और चौथा नन ऑफ the. सवाल देख लीजिए पहले कि जब किसी एमीटर को शंट करेंगे हम, शंट किया जाता है तो इसकी माप सीमा क्या होगा, मतलब इसको जो मापने पर क्या होता है, बढ़ेगा घटेगा, तीसरा विकल्प है स्थिर रहता है, चौथा नन ऑफ the. चारों विकल्प दिख रहा है ना, दो नीचे है आपको स्क्रीन पे, ठीक है। जब किसी एमीटर को शंट करेंगे तो इसकी माप सीमा, जल्दी से बताइएगा, समय तो बिल्कुल भी नहीं है और आज एकदम दमखम जोशो खरोश में जल्दी से लाइव टेस्ट को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि अभी तो सिर्फ दो ही क्वेश्चन हुआ है, चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अभी भी बचा हुआ है। जब किसी एमीटर को शंट किया जाता है, बहुत गति में आंसर आ रहा है जी, बिल्कुल बहुत गति में आंसर आ रहा है, और हम इसका आंसर बताएंगे कि ऐसे स्थिति में इसकी माप सीमा जो है वो बढ़ती है। जब किसी एमीटर को शंट करेंगे तो इसकी माप सीमा बढ़ती है। और तीसरा सवाल आपके फ़ोन के स्क्रीन पर ये देखिए, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत ही उम्दा सवाल है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है, बहुत अच्छा सवाल है जी। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है, जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी से आंसर दीजिए। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे बिल्कुल रखा हुआ है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है? चलिए गति में इसका आंसर आ रहा है, बहुत गति में इसका आंसर आ रहा है कि हाइड्रोज-, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है। ये हमने खुद टाइप किया इस क्वेश्चन को, दिख रहा है आपको नहीं कि ये खुद Dream Classes के राहुल सर का क्वेश्चन बनाया हुआ है और खुद ही राहुल सर ने इसको टाइप करके बनवाया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट, दे दूं मैं आंसर, रेडी? चलिए, तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की बामर श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है। बड़ा मजा आ रहा है क्योंकि आंसर बिल्कुल गति में आ रहा है, बिल्कुल गति में आ रहा है, मजा आ रहा है बिल्कुल, ठीक है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है? बामर श्रेणी जो है वो दृश्य भाग में पड़ेगी। और क्वेश्चन नंबर चौथा कि एक प्रत्यावर्ती धारा का शिखर वोल्टता 440 वोल्ट है तो इसकी आवासी वोल्टता क्या होगी? एक प्रत्यावर्ती धारा की शिखर वोल्टता 440 वोल्ट है तो इसकी आवासी धारा 220 वोल्ट, 440 वोल्ट, 220 रूट दो वोल्ट और 440 रूट टू वोल्ट। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर चौथा, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है, चयन कर देना है by Dream Classes Rahul sir, ठीक है। जल्दी से चयन करिए कि एक प्रत्यावर्ती धारा की शिखर वोल्टता 440 वोल्ट है तो इसकी आवासी वोल्टता, चार विकल्प फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है। चलिए आंसर बताएँ। ऐसे कंडीशन में इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी, 220 रूट टू वोल्ट। एक प्रत्यावर्ती धारा के शिखर वोल्टता 440। इसको प्लीज शेयर कर दीजिए प्लीज, ठीक है। ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और आज ही टारगेट विथ राहुल सर जो मेरा यूट्यूब चैनल है, जहां पर बच्चे लगभग में 22 से तेईस हज़ार बच्चे हमारे साथ हैं, वहाँ पे हम जैसे ही ट्वेल्थ आपका खत्म होगा ना कुछ दिन में, वहाँ पे banking, SSC, railway, medical line, defence line की क्लासेस शुरू कर देंगे, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट वो रहेगा ऑन स्क्रीन बोर्ड। चलिए, तो इसका आंसर हो गया पांचवा सवाल, ब्रूस्टर लॉ। ब्रूस्टर लॉ, ब्रूस्टर का नियम बताइए जी। Mu is equal to sine I P, cos I P, tan I P, tan square I P. जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा। बिल्कुल आपके स्क्रीन पे दिख रहा है क्वेश्चन कि ब्रूस्टर का नियम है, क्या हो जाएगा? Mu is equal to sine I P, cos I P, tan I P और टेन स्क्वायर I P. चलिए इसका आंसर हम बताते हैं क्योंकि बहुत अच्छा सवाल है, बार बार ये क्वेश्चन पूछ रहा है, रिपीट कर रहा है। Mu is equal to tan I P ji, tan I P होगा जी ब्रूस्टर लॉ, ठीक है। ब्रूस्टर का नियम होगा mu is equal to tan I P. और अगला सवाल, हाँ ये बहुत अच्छा सवाल है, इसको वीवीआई, आज का सारा क्वेश्चन वीवीआई मानकर चलो, पूछने की जरूरत नहीं है कि सर ये है या नहीं है, सारा वीवीआई, ठीक है। प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्ग मध्य, अ, मूल मान का जो रेशियो होगा वो कितना होगा? Two root two, one by root two, one by two. चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है। बहुत अच्छा सवाल है ये, बहुत ही मजेदार सवाल है, ठीक है, बहुत ही मजेदार सवाल है। सवाल हमने पूछा कि प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्ग मध्य मूल मान का जो रेशियो होगा वो क्या होगा?
जल्दी से बता दीजिए, समय बिल्कुल कम है, बहुत कुछ पढ़ना है हमें इस लाइव टेस्ट में, बहुत कुछ सीखना है, बहुत कुछ सीखना है हमें इस लाइव टेस्ट में। प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्ग मध्य मूल्य मान का जो रेशियो होगा वो कितना होगा? बहुत अच्छा सवाल है, आपके फोन के स्क्रीन पे हमने रखा है, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा जी। चलिए मैं देख पा रहा हूँ बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं, बहुत गति में दे रहे हैं, पर और भी जरूरत है, इतने से काम नहीं चलेगा, ठीक है, इतने से काम नहीं चलेगा बिल्कुल। जल्दी से बताइएगा क्या होगा, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा क्वेश्चन नंबर छठा। चलिए इसका जो आंसर होगा वो बी होगा जी, रूट टू। जल्दी से नोट कर लीजिएगा, अगर आपको कोई डाउट है तो तुरंत हमें रिपीट करिएगा इस क्वेश्चन को, नीचे कमेंट बॉक्स है लाइव चैट है लिखा हुआ, उस पर लाइव चैट आप हमसे कर सकते हैं। चलिए अगला सवाल, सात नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सातवां, और 2021 के लिए भी हमने अपने चैनल सॉरी अपने ऐप Dream Classes पे, आप जो प्ले स्टोर पे ऐप डाउनलोड करिएगा ना Dream Classes के नाम से, वहाँ 2021 के लिए ऑलरेडी कोर्स, कोर्स जो है वो आ, ये हो चुका है, पब्लिश हो चुका है। अगर आप उस कोर्स को अपने मित्रों के साथ परचेज करवाते हैं तो आपको हंड्रेड रुपीज़ का कैशबैक मिलेगा जी। बिल्कुल, एक स्टूडेंट को आप हमारा कोर्स अगर खरीदवाते हैं, वो ट्रिपल नाइन, नौ सौ निन्यानवे का कोर्स है, जिसमें हम आपको PHYSICS, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ चार सब्जेक्ट को एक साल तक पढ़ाएंगे। टोटल फीस बता रहे हैं नौ सौ निन्यानवे, ना कि एक महीने की फीस बता रहे हैं, एक साल में नौ सौ निन्यानवे रुपया, ठीक है। अगर आप उसको खरीदवाते हैं तो आ, आपको जो है नाइन्टी नाइन रुपीज़ का कैशबैक मिलेगा, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, जैसे कहिएगा वैसे। पहले इसका सवाल का जवाब दे दीजिए, फिर हम अपना व्हाट्सअप नंबर दे देंगे, आप वहाँ पे कहिएगा हाँ सर हमें खरीदवाना है, बच्चों से परचेज़ करवाना है नोट्स, मतलब अगर आपको किसी तरह की पैसे की आवश्यकता हो, क्योंकि परीक्षा बहुत नज़दीक है, ऐसे में तो पैसे बहुत मायने रखता है, अगर आपके नहीं ऑटो भाड़ा ये वो वगैरह वगैरह। चलिए, एक आवेशित चालक की सतह से किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है, सतह के लंबवत होती है, तीसरा विकल्प है सतह के स्पर्शी होती है, और चौथा विकल्प है सतह पर 45 डिग्री का कोण बनाएगी। चलिए जल्दी बताइएगा, चार विकल्प आपके क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। छठा हो गया, हाँ सातवां बताइएगा क्या आंसर होगा, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सातवां, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे रखा हुआ है, और बिल्कुल इसका आंसर हम बताएंगे कि ऐसी स्थिति में कि एक आवेशित चालक के सतह के किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता सतह के लंबवत होती है, ठीक है, सतह के लंबवत होती है, ठीक है। आठवां सवाल आपके फोन के स्क्रीन पे रखते हैं कि निम्न में से किसमें किसे महत्तम वेदन क्षमता है, इसमें से किसकी वेदन क्षमता जो है सबसे ज़्यादा है, वो आपको भी पता है। बहुत अच्छा सवाल है, ये बताइएगा कि निम्नांकित में से किसे महत्तम वेदन क्षमता है, किसमें, किसे नहीं, किसमें महत्तम वेदन क्षमता है। आ, जल्दी से बताइएगा, फोन के स्क्रीन पे आपका क्वेश्चन रखा हुआ है।
बहुत अच्छा सवाल है जी, बिल्कुल लेट मत करिए, जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए कि किसमें जो है वो वेधन क्षमता सर्वाधिक है। जल्दी से बताइए, निम्नांकित में से किसमें वेधन क्षमता। चलिए, किसके एक्स किरणें, कैथोड किरणें, आर किरणें या अल्फा, सॉरी एक सेकेंड, एक सेकेंड, क्वेश्चन ये आर नहीं होना चाहिए, ये गामा होना चाहिए। चलिए अब बताइएगा, ये गामा होना चाहिए ना, हाँ ये गामा किरणें हैं जी बिल्कुल। किसमें महत्तम वेधन क्षमता होती है, तो ऐसे कंडीशन में आपका आंसर जो है वो सी होगा, ठीक है। मैं टिक नहीं लगा सकता हूँ, आप समझ सकते हो कि हमने थोड़ा सा चेंज किया है। किसकी वेधन क्षमता सर्वाधिक है, गामा किरणों की, ठीक है। तो आठ का सी होगा, वो आर नहीं वो गामा होगा, नोट करिएगा, ठीक है। आठ का जो करेक्ट आंसर वो सी होगा और आंसर क्या होगा, गामा किरणें, ठीक है। ये आर नहीं मानना है, गामा मानना है। चलिए, ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पर काम करता है, बहुत अच्छा सवाल है जी बिल्कुल। चलिए जल्दी से बताइए, ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पे काम करता है। बहुत अच्छा सवाल है जी, बहुत अच्छा सवाल है। ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पे काम करता है, बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है, जल्दी से इसका आंसर दे दीजिए, ठीक है। उम्मीद है कि ये सब क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। हो सकता है कल यही क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछ दे, और अगर आप यहाँ पर ठीक से नहीं करोगे तो फिर वहाँ गड़बड़ हो जाएगा। जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा, जो क्वेश्चन हमने आपके स्क्रीन पे रखा है उसका क्या आंसर होगा सही सही, जल्दी से बताइएगा। चलिए इसका आंसर हम बताते हैं कि ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पे काम करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा होगा डी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। ऑप्टिकल फाइबर किस सिद्धांत पे काम करेगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। और अगला सवाल आपके स्क्रीन पे रखते हैं, बहुत अच्छा सवाल है, इसको बीबीआई करिएगा, इसको बीबीआई करिएगा, बिल्कुल अच्छा सवाल है जी, बिल्कुल मजेदार सवाल है कि पी वेक्टर आघूर्ण वाला एक विद्युत द्विध्रुव ई वेक्टर तीव्रता वाले विद्युतीय क्षेत्र में रखा जाए तो उस पर लगने वाला जो बल होगा यानी जो टार्क होगा, ठीक है, जिसको हम इस तरह से सूचित करते हैं, वो क्या होगा आंसर हमारा, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। पी वेक्टर आघूर्ण वाला एक विद्युत द्विध्रुव ई वेक्टर तीव्रता वाले विद्युतीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर लगने वाला जो टार्क होगा, बल आघूर्ण होगा, वो क्या होगा। क्वेश्चन नंबर दस, जल्दी से बताइएगा करेक्ट आंसर। चलिए तो दस का करेक्ट आंसर मैं बताऊं, रेडी रेडी हैं आप लोग? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ए होगा जी, P vector into E vector, ठीक है, P vector into E vector, यानी दस का जो करेक्ट आंसर ए होगा।
हाँ, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यदि प्रत्यावर्ती धारा तथा विद्युत वाहक बल के बीच फाई कोण का कालांतर हो तो शक्ति गुणांक का वैल्यू क्या होगा, मान क्या होगा शक्ति गुणांक का, जल्दी से बताइएगा। Tan tan phi, cos square phi, sine phi, cos phi, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का कि यदि प्रत्यावर्ती धारा तथा विद्युत वाहक बल के बीच जो एंगल हो फाई कोण का कालांतर हो तो शक्ति गुणांक का मान क्या होगा। चलिए आंसर बताएँ। तो जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का करेक्ट आंसर होगा, जो बच्चे भी इसका आंसर दे रहे हैं, मानकर चलिए आज भीड़ बहुत ज्यादा है, रीजन है भीड़ होने का कि कल टेस्ट है, कल एग्जाम है आपका PHYSICS का, नहीं बिहार बोर्ड का। यूपी वाले भी बिल्कुल रेडी रहेंगे जी, जैसे ही आपका एग्जाम जिस दिन रहेगा उस दिन हम लोग लाइव टेस्ट वगैरह करेंगे, ठीक है। आ, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। यदि प्रत्यावर्ती धारा तथा विद्युत वाहक बल के बीच फाई कोण का कालांतर हो तो जो आंसर होगा वो कॉस फाई होगा जी, ठीक है। क्या होगा, कॉस फाई होगा। चलिए अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर बारह कि सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है। आपको भी पता है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्योंकि ये बहुत ही हाईलाइटेड और बहुत ही आसान सा सवाल है कि सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है। न्यूक्लियर विखंडन, न्यूक्लियर संलयन, A plus B, none of these. बहुत अच्छा सवाल है, जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए कि नाभिकीय सौर ऊर्जा का स्रोत क्या है। सबको पता है बी होगा करेक्ट आंसर, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। जी हाँ बिल्कुल, सौर ऊर्जा का जो स्रोत है वो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर अगर हम डिस्कस करें तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि प्रकाशिक तंतु का सिद्धांत किस पे कार्य करेगा। जी बहुत अच्छा सवाल है, प्रकाशिक तंतु का जो सवाल सिद्धांत है वो किस पे काम करेगा। ग्यारह, क्वेश्चन नंबर तेरह, ए बी सी डी चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे रखा हुआ है, प्रकाशिक तंतु का सिद्धांत है। तो जो तेरह नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा प्रकाशिक तंतु का जो सिद्धांत है वो आधारित है पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। जी हाँ स्टूडेंट्स, बहुत ही अच्छा सवाल है ये कि प्रकाशिक तंतु का सिद्धांत आधारित है, तो ये इसका आंसर जो होगा वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर होगा। और बिल्कुल अगले सवाल की ओर हम लोग चलते हैं। बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग इस लाइव टेस्ट में जुड़े हुए हैं और बिल्कुल बहुत हैप्पी हैं हम आज के इस बिहेवियर के लिए कि आप हमारे साथ इतना अच्छा खासा time waste sorry time spend कर रहे हो। पदार्थ की चुंबकन तीव्रता, चुंबकीय आघूर्ण प्रति इकाई किसके बराबर होता है? बहुत अच्छा सवाल है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पदार्थ की चुंबकन तीव्रता, चुंबकीय आघूर्ण प्रति इकाई किसके बराबर होता है? बहुत अच्छा सवाल है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे रखा हुआ है कि पदार्थ की चुंबकन तीव्रता, चुंबकीय आघूर्ण प्रति इकाई किसके बराबर होता है। तो जो करेक्ट आंसर होगा फोर्टीन का ए बी सी डी, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे रखा हुआ है। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा हमारा, ठीक है, कि पदार्थ की चुंबकन तीव्रता तथा चुंबकीय आघूर्ण प्रति इकाई वॉल्यूम आयतन के बराबर होता है। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर अगर हम डिस्कस करें तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि निम्नांकित में से किस राशि का मात्रक वोल्ट पर मीटर होता है। बहुत अच्छा सवाल है, जल्दी से बताइएगा। निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक जो होगा वोल्ट पर मीटर होगा।
जल्दी से बताइएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर होगा। बहुत अच्छा सवाल है जी, बिल्कुल इसका हम वेट कर रहे हैं आपसे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। चलिए जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। वोल्ट पर मीटर, निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक वोल्ट पर मीटर है? तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा डी होगा, विद्युत क्षेत्र का, ठीक है स्टूडेंट। चलिए तो सोलह नंबर क्वेश्चन जल्दी से जवाब दीजिएगा क्या आंसर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि मुक्त आकाश की परावैद्युत इप्सिलॉन नोट क्या होता है, इसका वैल्यू क्या होता है। Nine into ten to the power nine M F inverse, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, eight point eight five into ten to the power minus twelve F M inverse और डी नन ऑफ दी। चार विकल्प आपके फ़ोन के स्क्रीन पर दिख रहा है, जल्दी से बताइएगा कौन सा विकल्प आपके लिए सही होगा। और जैसा कि आपको कल आपका PHYSICS का एग्जाम है तो इसके लिए बेस्ट ऑफ लक अभी से ही आप सभी को, ठीक है। और बिल्कुल कुछ ही घंटों में हम लाइव आएंगे आप लोगों से आज रात में, बिल्कुल भी दिल थाम के बैठ जाना है, आपके लिए लाइव क्लास हम बिल्कुल आपके लिए करेंगे। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन थोड़ा फास्ट फास्ट हम करते हैं। Eight point eight five into ten to the power minus twelve F M inverse, ये सोलह नंबर क्वेश्चन का था। और सब सत्रह नंबर क्वेश्चन, समरूप वेग से चलायमान वेग उत्पन्न करता है, ठीक है, समरूप वेग से चलायमान वेग उत्पन्न करता है। चार विकल्प, केवल विद्युत क्षेत्र, केवल चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र और डी नन ऑफ दी, ठीक है। जैसे मैं इसको अगर जूम शॉर्ट करूँ तो ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। और जैसा कि विकल्प के हिसाब से जो क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवनटीन था, ठीक है, तो सेवनटीन का जो करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट, जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा बी होगा, ठीक है। समरूप वेग से चलायमान जो है वो उत्पन्न करेगा केवल चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर अगर डिस्कस करें कि वाहक चरंग, वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया का नाम क्या है, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल है, जल्दी से इसका आंसर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पर दिख रहा है, बिल्कुल जल्दी से बताइएगा कि वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया का क्या नाम है, जल्दी से बताइएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, चार विकल्प आपके सामने फोन के स्क्रीन पर दिख रहा है। और मैं बताऊं जी बिल्कुल, समय बहुत कम है, बहुत कुछ पढ़ना है, इस कारण से इसका जो करेक्ट आंसर होगा बी मॉडुलन होगा। बहुत अच्छा सवाल है कि वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया का जो नाम है वो आपका बी मॉडुलन है। ये फाइनल लाइव टेस्ट है, एक सुबह हम लाइव टेस्ट लेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर अगर डिस्कस करें, दो लेंस जिसकी क्षमता माइनस पंद्रह डायोप्टर तथा प्लस पाँच डायोप्टर हो को संयुक्त करने पर समायोजन की फोकस दूरी कितनी होगी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, चार विकल्प तो जो करेक्ट आंसर होगा समायोजन की, जल्दी जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है। बहुत आप सभी को बेस्ट ऑफ लक PHYSICS के एग्जाम के लिए, कल आपका पेपर है आई थिंक मैं समझ रहा हूँ ये, ठीक है। तो दो लेंस की क्षमता माइनस पंद्रह डायोप्टर और प्लस पाँच डायोप्टर है, तो संयुक्त, संयुक्त करने पर समायोजन की जो फोकस दूरी होगी, तो क्वेश्चन नंबर 19 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा बीस होगा, माइनस दस सेंटीमीटर होगा, सॉरी। इस क्वेश्चन को हमने न्यूमेरिकल में भी अच्छे से सॉल्यूशन किया था। अगले सवाल की ओर आते हैं कि आपको एक ओम के तीन प्रतिरोध दिए जाए और इनको संयोजन से न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त, तो इनके संयोजन से न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त किया जा सकता है कितना? तो आपको भी पता है कि ऐसे कंडीशन में जो क्वेश्चन होगा 20 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा डी होगा, क्योंकि तीन है ना, तो वन बाई थ्री ओम जो है वो हम प्राप्त कर सकते हैं, नहीं आपको पता है। हालांकि ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी बार पूछा गया है। किसी कार, किस कारण से हवा का बुलबुला पानी के अंदर चमकता हुआ नजर आता है, ये क्वेश्चन मैंने काफ़ी बार किया है, इस कारण से हम इसका ज़्यादा समय नहीं लेंगे। किस कारण से हवा का बुलबुला जो है वो पानी के अंदर चमकता हुआ नजर आता है, तो क्वेश्चन नंबर 21 का जो आंसर होगा वो हमारा होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन से, ठीक है। आ, किस कारण से हवा का बुलबुला पानी के अंदर चमकता हुआ नजर आता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हवा का बुलबुला पानी में चमकता हुआ नजर आता है। Dream classes. Question number 22, क्योंकि समय बहुत कम है, पढ़ना बहुत कुछ है, ठीक है, जल्दी से बताइएगा। स्क्रीन के, फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है आंसर कि किसी माध्यम से निर्वात में पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण तीस डिग्री है, तो माध्यम में प्रकाश की चाल ज्ञात करें, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताइएगा। बहुत अच्छा सवाल है जी ये, क्वेश्चन नंबर 22 बहुत अच्छा सवाल है। क्वेश्चन नंबर 22 के चार विकल्प आपके फोन के स्क्रीन पे दिख रहा है कि किसी माध्यम से निर्वात में पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए क्रांतिक कोण का जो क्रांतिक कोण अगर 30 डिग्री है तो माध्यम में प्रकाश की चाल ज्ञात करें। बहुत अच्छा सवाल है ये हमारा, और इसका जो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ये इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये बिल्कुल बहुत अच्छा सवाल है ये, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। मैं बताऊं तो क्वेश्चन नंबर 22 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा बी होगा जी, ठीक है। 22 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा 22 का बी होगा, one point five into ten to the power eight metre per second. और क्वेश्चन नंबर 23 की ओर डिस्कस करिए, यूएचएफ परिसर की आकृतियां का प्रसारण प्रायः किसके द्वारा होता है? यूएचएफ परिसर, यूएचएफ परिसर, बहुत अच्छा सवाल है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। यूएचएफ परिसर की आकृतियों का प्रसारण प्रायः किसके द्वारा होता है? तो क्वेश्चन नंबर 23 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा ए होगा जी, बिल्कुल आकाश तरंगों के द्वारा इसका होगा।
ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 की ओर हम लोग डिस्कस करते हैं, बहुत कुछ पढ़ना है इसलिए हम समय थोड़ा कम ले रहे हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, ये तो बिल्कुल मैं इस पर समय नहीं लेना चाहूँगा क्योंकि ये बहुत बार पूछा गया सवाल है, बहुत हल्का सवाल है। डायनेमो, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र हमारा डायनेमो होता है। मोबिलिटी, ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, जल्दी से बताइए मोबिलिटी का एसआई मात्रक क्या होगा। Question number twenty five, mobility, SI unit of mobility, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 का करेक्ट आंसर होगा ए एम्पियर पर न्यूटन, बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर 25 का ए होगा। और 26 नंबर रिडबर्ग नियतांक का मात्रा क्या होगा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, इस पर भी हम ज्यादा समय नहीं लेंगे। रिडबर्ग नियतांक का मात्रक, क्वेश्चन नंबर 26 का जो करेक्ट आंसर होगा वो एम इनवर्स, मीटर इनवर्स, इसको आप वन बाई एम लिख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27, अगर कोई आपका फ्रेंड 2021 में बोर्ड का एग्जाम देना चाहता है तो उसको ये नंबर दे दीजिएगा, बोलिएगा कि यहाँ से राहुल सर के द्वारा जो ऐप बना हुआ है, एक second, six two double zero seven three three eight five eight, ठीक है। कहिएगा सर से बात कर लीजिए, हमारी Dream Classes से बात कर लीजिए। अ, सर ने एक ऐप बनाया प्ले स्टोर पे, वहाँ पे 2021 के लिए कोर्स लॉन्च हो, हो चुका है, आप परचेज कर सकते हो। अगर आपके थ्रू परचेज, अ, अगर आप किसी दोस्त को परचेज करवाते हैं तो आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ का कैशबैक मिलेगा एक स्टूडेंट पे। अगर आप, आप, अ, ने 10 स्टूडेंट को ज्वाइन करवाया तो थाउजेंड रुपीज़ आप कमा सकते हो। Twenty number, twenty seven number question, ये हो गया एम इनवर्स। हाँ, नाभिक की त्रिज्या की कोटि क्या होगी, बिल्कुल जल्दी से बताइएगा कितना, ten to the power eighteen, sixteen, fifteen, fourteen. तो नाभिक की त्रिज्या की जो कोटि होगा वो आपका होगा ten to the power minus fourteen metre. बहुत अच्छा सवाल है, इसको नोट जरूर करिएगा अपनी कॉपी में, ओके। चलिए अगला सवाल फोन के स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जल्दी से आंसर बताइएगा कि निम्नांक निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादक किया। तो ये आपको भी पता है कि 28 का करेक्ट आंसर क्या होगा। जी बिल्कुल, 28 का जो करेक्ट आंसर होगा, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किया, मैक्स प्लांक। जी बिल्कुल, ये प्लांक नहीं, इनका पूरा नाम है मैक्स प्लांक, ठीक है। मैक्स प्लांक ने क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन किया। और 29 नंबर क्वेश्चन कि किसी संधारित्र, किसी समानांतर संधारित्र के दोनों प्लेटों के बीच एकांक आयतन में संचित ऊर्जा का मान होता है, जल्दी बताइएगा। बच्चे सोच रहे होंगे सर आज बड़ा जल्दी जल्दी लाइव टेस्ट ले रहे हैं, एग्जाम है ना, बहुत कम समय बच रहा है, इसलिए हम इसको थोड़ा फास्ट फास्ट लेके चल रहे हैं। जल्दी से बताइएगा 29 नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा सवाल है। आ, किसी समानांतर संधारित्र के दोनों प्लेटों के बीच एकांक आयतन संचित ऊर्जा का मान, बिल्कुल आंसर बहुत अच्छे, बहुत स्पीड में बच्चे आंसर दे रहे हैं। हम इसको इस तरह से आंसर लिखना चाहेंगे कि वन बटा two epsilon naught E square, ठीक है, यानी जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा ए होगा, 29 का A, one by two epsilon naught E square. अगला सवाल, किरचॉफ का बिंदु नियम पालन करेगा किसके संरक्षण के सिद्धांत पे? बिल्कुल पूछा गया सवाल है, टेस्ट में हमने काफी बार पूछा है। किरचॉफ का जो बिंदु नियम है वो, वो ठीक से लिखा हुआ नहीं है, पर फिर भी जल्दी से बताइएगा। किरचॉफ का बिंदु नियम पालन करता है। Question number thirty correct answer. चलिए मैं बताऊं, मैं बताऊँ, बिल्कुल रेडी होना आप लोग, बिल्कुल। किरचॉफ का बिंदु नियम पालन करता है। किरचॉफ का जो बिंदु नियम पालन करेगा वो आवेश की संरक्षता के सिद्धांत पर पालन करेगा। जी हाँ, किरचॉफ का बिंदु नियम पालन करता है आवेश की संरक्षता के सिद्धांत पर। और तीन संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता सी है, अगर हम तीनों को श्रेणी क्रम में जोड़ दे तो इसका समतुल्य धारिता क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जल्दी से बताइएगा। समतुल्य धारिता, तीन प्लेट, तीन संधारित्र जिसमें प्रत्येक की धारिता सी है, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, उनके तुल्य धारिता क्या होगी? तो थर्टी वन का जो आंसर होगा, अगर श्रेणी क्रम में जोड़िएगा तो डिवाइडेड बाई थ्री हो जाएगा, यानी सी बाई थ्री, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट। नोट करते चलिए, लाइक करते चलिए, शेयर करते चलिए, ताकि आज जो है फाइनल, वो सुबह भी एक फाइनल टेस्ट होगा, टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। Question number thirty two, Van de Graaff जनित्र एक ऐसी युक्ति है जो उत्पत्ति उत, उत्पन्न करती है। थर्टी टू का जल्दी आंसर बताइएगा। जी, वांडीग्राफ एक ऐसी युक्ति है जो उच्च वोल्टता को उत्पन्न करेगी। जी बिल्कुल, आज लाइव टेस्ट फास्ट फास्ट हो रहा है। वांडीग्राफ एक ऐसी युक्ति है जो, जो उत्पन्न करती है उच्च वोल्टता को। और थर्टी थ्री पे डिस्कस करते हैं कि विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा क्या होगी। विद्युत चुंबकीय तरंग के संचरण की दिशा, तो थर्टी थ्री का जो आंसर होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी बार हमने इस पर डिस्कस किया है, ई वेक्टर गुने बी वेक्टर के समानांतर होगा। बिल्कुल, ई वेक्टर गुने बी वेक्टर के समानांतर होगा। और चौ-, चौंतीस नंबर क्वेश्चन कि गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाने में जरूरत है। गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाने में किसकी जरूरत होगी? उच्च प्रतिरोध, निम्न प्रतिरोध, संधारित्र या प्रेरण कुंडली की। तो जो चौंतीस नंबर क्वेश्चन होगा इसका आंसर होगा उच्च प्रतिरोध की आवश्यकता होगी। जी बिल्कुल, गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाने में किसकी आवश्यकता होगी? उच्च प्रतिरोध की आवश्यकता होगी। और पैंतीसवां नंबर क्वेश्चन, प्रत्यावर्ती धारा निम्न में से कौन सा प्रभाव प्रदर्शित करता है? रासायनिक, उष्मीय, चुंबकीय या ऑल। प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा किस तरह के कौन से प्रभाव को प्रदर्शित करती है? बहुत अच्छा सवाल है और जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा। प्रत्यावर्ती धारा कौन से तर, किस तरह के प्रभाव को प्रदर्शित करती है? तो पैंतीस नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा बी होगा। जी बिल्कुल, प्रत्यावर्ती धारा उसमें प्रभाव को प्रदर्शित करेगी। और छत्तीस नंबर क्वेश्चन कि धातु के बने किसी गोलक की चुंबकीय क्षेत्र में दोलन करने पर उसकी दोलन, दोलनी गति होती है, तो उसकी दोलनी गति जो होगी वो अवमंदित हो जाएगी। जी हाँ, धातु के बने किसी गोलक को चुंबकीय क्षेत्र में दोलन करने कराने पर उसकी दोलनी गति अवमंदित हो जाएगी। और सैंतीस नंबर क्वेश्चन, सैंतीस नंबर क्वेश्चन की डेविसन जर्मन प्रयोग से इलेक्ट्रॉन की जिस प्रकृति की का सत्यापन हुआ वह था। जी हाँ, डेविसन जर्मन प्रयोग से इलेक्ट्रॉन की जिस प्रकृति का सत्यापन हुआ वह था सैंतीस नंबर का जो करेक्ट आंसर होगा वो तरंग प्रकृति होगा। और अड़तीस नंबर क्वेश्चन, जब प्रकाश की, वो आंसर हो गया सैंतीस का बी, जब प्रकाश की एक किरण स्लैब में प्रवेश करती है तो इसका तरंग दैर्ध्य, सबको पता है, सबको पता है क्योंकि ये क्वेश्चन हमने बार बार टेस्ट में बार बार इस क्वेश्चन को दिया था कि जब प्रकाश की किरण स्लैब में प्रवेश करती है तो इसका तरंग दैर्ध्य जो होता है वो अड़तीस का जो आंसर होगा ए होगा जी। स्लैब में प्रवेश करेगा तो तरंग दैर्ध्य घट जाएगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कि ताप बढ़ाने पर अर्धचालक का रेसिस्टेंस, जल्दी बताइएगा, जब ताप बढ़ाएंगे तो अर्धचालक के रेसिस्टेंट प्रतिरोध पर क्या असर पड़ेगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन का जो है सबको पता है कि अर्धचालक का प्रतिरोध घटता है ताप बढ़ाएंगे तो। नोट करते चलिएगा, बहुत पाँच मिनट बाद ये Dream Classes पर वीडियो अपलोड हो जाएगा, फिर से देख लीजिएगा अगर आपने बीच में ज्वाइन किया या छूट गया है आपका कुछ क्वेश्चन तो। पराबैंगनी किरणों को फो, फोकस करने के लिए किस पदार्थ के किस पदार्थ का लेंस प्रयुक्त करेंगे? पराबैंगनी किरणों को फोकस करने के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग करेंगे? तो जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा फोर्टी का जो करेक्ट आंसर होगा, बहुत अच्छा सवाल है, फोर्टी का जो आंसर होगा वो ए होगा, क्वार्ट्ज का प्रयोग करेंगे जी, बिल्कुल। फोर्टी का ए। फोर्टी वन पर डिस्कस करते हैं, जैसा कि हमें बताया था कि सिलेबस के हिसाब से बयालीस क्वेश्चन हम लेकर आएंगे। परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ताप में बदलता है, सबको पता है कि फोर्टी वन का क्या आंसर होगा, परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को ताप में बदलता है, प्रतिरोध, बिल्कुल फोर्टी वन का ए होगा। परिपथ का वह गुण जो विद्युत ऊर्जा को, सबको पता है कि अगर टेम्परेचर मतलब देखते हैं वायर जो गर्म हो जाता है वो रेसिस्टेंट के कारण होता है, ताप के प्रतिरोध के कारण। गॉस के नियम के अनुसार सबको पता है, जल्दी बताइएगा। Phi E is equal to Q by epsilon naught, forty two. और ये लाइव टेस्ट यहीं पे खत्म होता है, एक सुबह फाइनल लाइव टेस्ट होगा सुबह पाँच बजे, रेडी रहिएगा, ठीक है। उस लाइव टेस्ट को देखकर ही एग्जाम में जाना है। प्ले स्टोर से आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, टारगेट विद राहुल सर हमारा यूट्यूब चैनल है, उसको आज ही सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसे ही आपका बोर्ड का एग्जाम खत्म होगा वहाँ पे bank SSC railway competitive exam की जैसे मेडिकल डिफेंस सभी लाइन की तैयारी शुरू कर देंगे वहाँ पर, ठीक है। मैथ रीजनिंग जीके ये सब पढ़ाएंगे वहाँ पे, अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं और भी बहुत सारी वीडियोज़ के साथ। Bye bye and best of luck.